अमेरिका में राष्टपती चुनाव अगले साल नवंबर में होने हैं लेकिन वहां सियासत अभी से गर्म होती नजर आ रही है एक तरफ जहां विपक्षी डेमोक्रेटिक पार्टी के कई नेता चुनावी मैदान में उतर चुके हैं वहीं दूसरी तरफ अमेरिकी राष्टपती भी चुनावी बयान बाजियां करते नजर आ रहे हैं अमेरिकी राष्टपती डॉनल्ड ट्रम्प ने एक बर फिर आयात शुल को लेकर भारत सहित कई देशों पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि कुछ देशों की वज़े से अमेरिका को अर्बो डॉलर का नुकसान हो रहा है उन्होंने अमेरिकी उत्पादों पर भारत की ओर से लगाए गए बड़े शुल की आलोशना करते हुए कहा कि भारत ने अमेरिका के कागज के उतपादो और हारले डेविटसन मोटरसाइकल पर काफी हाई टेक्स लगाया हुआ है और उचे शुलकों की वज़े से अमेरिका को भारत, चीन और जापान जैसे देशों से अर्बो डॉलर कान नुकसान हो रहा है अमेरिकी राष्टपती डॉनाल ट्रम के इस बयान से कई माएने निकाले जा रहे हैं ऐसा लगता है कि डॉनाल ट्रम भी चुनावी मूड में आ चुके हैं और उनका हालिया बयान इसकी गवाही भी दे रहा है एक बार फिर से ट्रम अपने देश के नागरिकों को लुभाने के लिए अमेरिका फर्स्ट की निती अपनाते नजर आ रहे हैं अब देखना होगा कि 2020 में होने वाले राष्टपती चुनाव में ट्रम को अमेरिकी फर्स्ट की पुरानी निती से कितना फायदा होता है